क्या आज रिष्टों के धागे इतने कच्चे हो गए हैं कि छोटी सी बात पर तूर जाते हैं यह नराज होकर किसी की भी हत्या करती जाती है ऐसी ही एक दिल दहला देने वाली घटना हर दोई के टंडियावा कोत वाली शेतर से हमारे सामने आ रही है यहां बड़े भाई की डांट से शुब्ध नशेडी छोटे भाई बड़े भाई की भाला घोप कर हत्या कर दी और घटना के बाद से वह फरार हो गया फिलहाल पुलिस ने शव को कबजे में लेकर पोस्ट माटन के लिए भेज दिया है और आरोपी की तलाश में जुट गई ह टंडियावा के कट्रा मजरा जिगनिया खुद निवासी सतेंदर दो वर्ष पूर्व पिता की मोत के बाद पांच भाईयों व मा शोमवती के साथ एक साथ रहता था लगबग दस साल पहले सतेंदर की शादी हुई थी पतनी उसे छोड़ कर चली गई थी जो वापस नहीं पहुचा इसकी ग्रामिनों की शिकायत पर सतेंदर ने उसे डाट दिया जिससे वो बरदाश नहीं कर सका इसी बात से नराज होकर वह शराब के नसी में गाली गलोच करने लगा जब सतेंदर ने उसको इसके लिए मना किया तो वह घर गया और घर में रखा भाला लेकर आया और अपने बड़े भाई के सीने में घोप दिया जिससे वह गंभीर रूप से खायल हो गया जिससे सी एसी ले जाया गया जहां से उसे जीला अस्पताल रेफर कर दिया गया जीला अस्पताल में उसकी मोथ हो गई पूलिस ने शर्व को कबजे में ले लिया और मामले में श्राब पीके मार की चिपले किसने किसको मार दिया चपू छोटे भाइने बड़े भाई को मार किया। आपके कौन है दोने अज उत्वाई हैं। दिवाद किस बात को लेकर हुआ था दिवाद यह हुआ था कि मतलगा मतलख कानव सराब पीके गारी मत चला। बड़े भाई ने चोटे भाई को समझाया चोटे भाई ने उठा के चोड़ा पेट में भूव देखिए ठाना तेडियावा चेत्र में आज जो है एक व्यक्ति सतेन की उसके भाई के द्वारा भाला मार करके पेटों भाला मारने से मर्तिक हो गई और इसकी जो आपस में इनो कि क्या कारवाइब दिया ने कि मुकदमा दच किया गया है उसको शॉप को पोस्माटक के लिए बेज दिया गया है और भाई की तलाश की जा रही है उसकी इरफ्तारी शेयर होगी जे बीटी बैंक्वेट्स एंटरप्राइज ऐसे ही लेटेश को बहें पाने के लिए बैल इकन को फ्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वाल्यू